जय हिंद, वंदे मातरम, स्वागत अभिनंदन सभी साथियों का HADAPPA CLASSES के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। कि साथियों आप लोगों के लिए जो 2024 की वैकेंसी है, जीडी वाले विद्यार्थियों के लिए, ट्रेडमैन के लिए, क्लर्क के लिए, एसकेटी क्लर्क है, नर्सिंग असिस्टेंट है, साथ ही साथ सेना पुलिस है और फार्मा वाले विद्यार्थियों के लिए जो नई भर्ती है 2024 है, उसका Notification है कब तक आपके सामने आ जाएगा। कई सारे जो वेबसाइट पे चेंजेस आप लोगों को देखने को मिले हैं, उसमें सबसे बड़े बदलाव क्या-क्या है। मैंने थंबनेल में आप लोगों के सामने लिखा कि अग्निवीर में बदलाव, मतलब अग्निवीर एसकेटी जो क्लर्क है उसके अंदर सबसे बड़ा बदलाव किया गया है, जिसमें आपके टाइपिंग टेस्ट अनिवार्य कर दिया गया है। पहले से ही विद्यार्थियों को हिदायत दे दी गई है। साथ ही साथ वेबसाइट पर एक नया अपडेट और आया है जो कि आपके मोबाइल नंबर और आधार कार्ड से संबंधित अपडेट है कि आपके मोबाइल नंबर आधार कार्ड से लिंक होने बहुत ज्यादा जरूरी है, नहीं तो आपको आगे प्रॉब्लम हो सकती है। इसी के साथ साथ कई सारे विद्यार्थियों के मेरे पास सुबह से कंटिन्यू मैसेज आ रहे हैं कि सर हमने वहां वीडियो देखा, हमने वहां वीडियो देखा और मैं भ्रमित हो रहा हूं, मेरी एज क्या रहेगी, एज क्राइटेरिया क्या रहेगा, कब से गणना होगी। तो देखिए साथियों, घबराने की कोई जरूरत नहीं है, मस्त होकर इस बार तैयारी करनी है और 2024 में अपने माता-पिता का सपना पूरा करना है। कई सारे विद्यार्थी तो एज आउट हो गए हैं और कई सारे विद्यार्थी बिल्कुल इस भर्ती में एलिजिबल है, कई सारे विद्यार्थी निराश भी है, भर्ती थोड़ी लेट है, इस एक साल का पूरा प्रोसेस लग गया है। पिछली बार भर्ती जनवरी में इस प्रकार माहौल था, फरवरी में 16 से Form स्टार्ट हो गए थे और अप्रैल में 17 से 25 के बीच एग्जाम लगा था। उसी प्रकार ये अब की बार भी वही प्रोसेस है, उसी टाइम आप लोगों के सामने आ रहा है। अभी एक तारीख से कंटिन्यू वेबसाइट पे अपडेट आ रही है कि विद्यार्थियों को अलर्ट किया जा रहा है कि आपके सामने जो नई वैकेंसी है वो जल्द ही उसके Form अप्लाई होने वाले हैं। तो कब से स्टार्ट, कुछ साथी बोल रहे हैं 2-3 दिन में, ऐसा नहीं है, लगभग 15 से 20 दिन का टाइम होता है। वेबसाइट पर कई सारी टेस्टिंग चलती है और विद्यार्थियों को सूचनाएं इंडिकेट की जाती है कि भैया तैयार रहे, किसी भी प्रकार की आप लोग गलती नहीं करें। तो पहले से अपन तैयार रहेंगे तो आगे समस्याएं नहीं आएगी। तो सबसे पहले हम इस वीडियो के माध्यम से बात करेंगे, आप लोगों के सामने एक अपडेट आ रखी है और वो, वो अपडेट क्या है, वो अपडेट क्या है इस वीडियो के माध्यम से अपन देखने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, इसमें देखो सबसे पहले ऊपर ही ऊपर आ रखा है कि मैंने थंबनेल में भी लिखा है कि Aadhaar number or matriculation certificate number. कहने का मतलब है आधार कार्ड के अंदर जो डेट ऑफ बर्थ है और वही डेट ऑफ बर्थ आपके टेंथ के मार्कशीट में होनी चाहिए, उसके बराबर सेम टू सेम, किसी भी प्रकार का गड़बड़ नहीं होना चाहिए। नाम में करेक्शन वगैरह कुछ भी आप बदलाव कर रहे हो तो उसके बराबर होना चाहिए, ठीक है। साथ ही साथ मैं वेबसाइट पे लेके चलूंगा और यहां मैंने लिखा Form कब से स्टार्ट होंगे। अब देखो कंफर्म है फरवरी में आपके Form स्टार्ट होने वाले हैं। कब स्टार्ट होने वाले हैं? फरवरी में। या तो जनवरी के लास्ट सप्ताह मान के चलो या फरवरी में। पिछली बार 16 फरवरी से स्टार्ट हुआ था। पिछली बार कब स्टार्ट हुआ था? 16 फरवरी से स्टार्ट हुआ था और इस बार भी हमारा लगभग चांस रहेगा फरवरी के अंदर आपके Form है वो स्टार्ट होने वाले हैं। अब इसके बारे में भी मैं चर्चा इस वीडियो में करने वाला हूं। तो सबसे पहले अपन देख लेते हैं कि 2024 में जो एग्जाम होगा उसमें Age limit क्या रहेगी। आपको मैं बता दूं, अग्निवीर और नर्सिंग असिस्टेंट सबके लिए कंप्लीट। Form कब से होगा और इसके लिए देखो एसकेटी के लिए टाइपिंग अनिवार्य कर दी गई है। देखिएगा सबसे पहले जीडी के लिए Age limit के बारे में बताते हैं कि जो पिछली भर्ती थी उस भर्ती के अंदर आपकी ये थी, ठीक है, पिछली भर्ती के अंदर आपकी ये आपकी गणनाएं हुई थी। भर्ती एक वर्ष बाद में है तो आप एक वर्ष सीधा मान के चलो, एक वर्ष बढ़ा के चलो आप सीधा सीधा, है ना। एक अक्टूबर 2003 से गणना होगी 100%, कोई भी इसमें दो राय वाली बात नहीं है, ठीक है। आगे यदि मैं बात करूं नेक्स्ट एनए के लिए जो भी कैंडिडेट है उनके लिए बता दूं 1 अक्टूबर 2000 से 2006 पिछली बार गणना हुई थी, ठीक है। तो इस भर्ती के अंदर जो गणना है वो आपकी सीधा एक वर्ष आप मान के चले आगे, है ना, जिसका 1 अक्टूबर 2000 2001 है, बिल्कुल वो सेफ स्कोर के अंदर है। अब कई सारे विद्यार्थी मैसेज कर रहे हैं कि सर अभी जो 10 मार्च को जिनका एग्जाम है, अब जी एमसी सेंटर वाले विद्यार्थियों के लिए, तो वहां सर जो डेट ऑफ बर्थ में देखा गया तो सबसे पहले उसकी अपन बात करेंगे, उसकी अपन बात करेंगे। तो यहां देखो उसमें अभी 10 मार्च को एग्जाम, उसमें 1 अक्टूबर 2000 से गणना करी गई है। हो सकता है कि यहां आपको छूट दे दे, भाई यहां छूट देगा तो फिर जीडी में भी छूट देगा, ट्रेड में भी छूट देगा, टेक्निक सब में ही देगा, है कि नहीं? ये तो है नहीं, नर्सिंग एक अलग है। हालांकि हाँ छूट यहां पर मिल सकती है। फिलहाल आपको यह मान के चलना है 1 अक्टूबर 2001 है, तब तक तो आप सेफ है, कोई समस्या नहीं है। अब कुछ विद्यार्थी बोल रहे सर तैयारी कैसे करें, कहां करें, तो हमारा विशेष न्यू बैच टारगेट बैच है जिसकी आप देखो यहां मैंने लिखा है 1 जनवरी से 5 जनवरी तक हमारा टेस्ट सीरीज साथ में फ्री मिलेगा, कंप्लीट हमारा न्यू बैच है और टारगेट बैच है ना, साथ में आपको लिखा हुआ मिलेगा फाउंडेशन बैच। जितने भी बैचेज है उन सब बैच पे आज है ऑफर का अंतिम दिन है, चार सौ निन्यानवे रुपए फी है, ठीक है। आप बढ़िया तरीके से लक्ष्य आर्मी एप्लीकेशन है वो डाउनलोड करके, ये लक्ष्य आर्मी है ना, लक्ष्य आर्मी एप्लीकेशन डाउनलोड करके देखो ऊपर साथ में लोगो दिया हुआ है, इस टाइप का लोगो रहेगा, एप्लीकेशन डाउनलोड करके अपनी तैयारी को रेगुलर कर सकते हैं। कुछ साथी हमारे पास ऑफलाइन ऐड होना चाहते हैं तो मैं उन लाडलों के लिए बता दूं कि ऑफलाइन का जो बैच है हमारे पास बिल्कुल सेपरेट बैच है। ऑफलाइन में सेपरेट एनए का बैच है। किसका बैच है? सेपरेट एनए का बैच है। और इसके साथ साथ कुछ विद्यार्थी जीडी वाले भी मांग कर रहे हैं तो जीडी ट्रेडमैन और डब्ल्यूएमपी के लिए भी हमने बैच बिल्कुल स्टार्ट कर दिए हैं। तो बिल्कुल कोई भी साथी आना चाहता ऑफलाइन तो ये आपका पड़ेगा KUCHAMAN CITY. कहां पड़ेगा लाडलो? KUCHAMAN CITY.
और KUCHAMAN CITY राजस्थान। ठीक है भाई, अधिक जानकारी के लिए मेरे नंबर दिए गए हैं, आप उन नंबर पे कॉल करके पता कर सकते हैं। और नर्सिंग के लिए जो हमारी बुक है, बेस्ट बुक है, वो भी एक दो दिन में आप लोगों के सामने आ जाएगी। अब थोड़ा सा मैं आप लोगों को ले चलता हूं वेबसाइट के ऊपर, देखिएगा वेबसाइट क्या कहती है, एक बार देखिएगा। ज्वाइन इंडियन आर्मी की वेबसाइट पे चलते हैं, एक मिनट का टाइम लेंगे, आपका ज्यादा टाइम खराब नहीं करूंगा मैं। फटाफट से आप इस वीडियो को ध्यान से देखकर अपनी जो गलतियां हैं वो सुधार सकते हैं, ठीक है ना भाई। देखिएगा, देखो यहां पर सबसे बड़ा जो चेंजेस है देखो वहां आ रहा है, देखो यहां ऊपर ही ऊपर आ रहा है, सबसे पहले यहां देखो फ्लैश में आ रहा है, ऊपर ही ऊपर आ रहा है। देखो वो क्या आ रहा है, यहां लिखा है आधार नंबर और मल्टीप्लिकेशन सर्टिफिकेट, मतलब आपके आधार वाला एक तारीख को ये अपडेट आया था, ठीक है। इसके अलावा एक अपडेट और कौन सा है, देखो इसके बारे में भी देख लेते हैं। <clears throat> देखो दूसरा जो अपडेट है वो आपके सामने देखो यहां मिलेगा। यहां देखो इसमें अग्निवीर वाले में, अग्निवीर वाले में साफ साफ लिखा हुआ है, किसी भी विद्यार्थी को गलती नहीं करनी है। यहां पर लिखा है कि typing test for Agniveer SKT clerk will introduct from the requirement year 2024-25। याद रखना 2024-25 में जो टेक्निकल क्लर्क के अंदर जो वैकेंसी होने वाली है उसमें सबसे पहले विद्यार्थियों को सलाह दी जा रही है कि आप बिल्कुल नेसेसरी का मतलब है अनिवार्य कर दी गई है, आप टाइपिंग टेस्ट बिल्कुल पहले से परिपूर्ण कर ले, अपनी तैयारियां चालू कर दें, नहीं तो कल को मेडिकल फिजिकल होने के बाद समस्याएं आ जाएगी। इसीलिए आपको टाइम मिलेगा, है ना, अभी टाइम है, टाइम रहते अपन समझ जाए, ठीक है, टाइपिंग चालू कर दें, ठीक है। और भी किसी भी प्रकार की डाटा होगा, जानकारी होगी तो बिल्कुल हम आपको प्रयास करेंगे जल्दी से जल्दी देने का। कई सारे रिजल्ट के बारे में भी बिल्कुल अपडेट देता रहता हूं, है ना। और नर्सिंग असिस्टेंट को लेकर हमारा एक समर्पित चैनल है, यदि कोई विद्यार्थी हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।